नमस्ते, थर्ड आई में आपका स्वागत है। नववर्ष 2024 की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आपको, आपके परिवार को नववर्ष शुभ हो, मंगलमय हो और इस वर्ष आप भी के लिए और उपलब्धियाँ हासिल हो, स्वस्थ रहें। इसी कामना के साथ अब 2024 की शुरुआत करते हैं। आज थोड़ा दो तीन मुझे ऐसा लगा कि पहला दिन है साल का, जब छोटे थे तो बहुत मानते थे कि पहले दिन ये ज़रूर करना चाहिए, फिर साल भर ठीक रहेगा। तो उसी बात को मानते हुए ये हुआ कि आज क्या बात करें। तो मुझे लगा कि आज हम लोग थोड़ी बात कर लें, देश के सामने क्या चुनौतियाँ और क्या अवसर हैं, BJP के सामने क्या चुनौतियाँ और क्या अवसर हैं, और इंडिया गठबंधन के सामने क्या चुनौतियाँ और क्या अवसर हैं। सबसे पहले देश की बात कर लें तो देश की जो मुझे ऐसा लगता है जो चुनौती भी है और अवसर भी है, आप क्योंकि ये दुधारी तलवार है, वो ये है कि वो एक युवा देश है, दुनिया का इस समय का सबसे युवा देश, और जो अगले 20 साल तक, 15 से 20 साल तक हमारी ये एडवांटेज रहेगी कि हम दुनिया के युवा देशों में रहेंगे, हमारी मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन युवा रहेगी, और फिर वो 20-25 साल बाद ये हो जाएगा कि हम दुनिया के थोड़े वृद्ध देशों की तरफ आ जाएंगे, जब ये पॉपुलेशन आज से 20-25 साल बाद की बात करेंगे। तो अगर युवा देश है तो ये चुनौती भी और अवसर भी है। अवसर तो यह है कि आपके पास इतनी मैन पावर है, आपके पास एक, एक रेडी टू वर्क लोग हैं, लेकिन चुनौती यह है कि आपको इनको रोजगार देना है, आपको इनको कुछ काम देना है, और अगर आप वो काम नहीं दे रहे हैं तो एक तरह से इतनी मैन पावर जो, जो यंग है, काम करने के लिए उत्सुक है, चाहती है काम करना, उसको आप एक तरह से इस, इस बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से निकल रही है। पहला तो हो गया युवा देश। दूसरा मुझे लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय उसमें आपके पास बहुत सी चुनौती और बहुत से अवसर हैं। थोड़ी बात शुरू कर लें चीन से, और चीन से इसलिए कर लें, चुनौती अब क्या है? चुनौती चीन के साथ सबसे बड़ी है, जैसे मैं अगले एक आध दिन में, आज क्योंकि मैंने कहा पहली जनवरी को नहीं करेंगे, अब रिजांगला अगर आपको याद हो, मेजर शैतान सिंह एक सौ चौ-, कुमायूं रेजिमेंट के 114 वीर जवानों ने शहादत दी। अब जो समाचार आ रहे हैं वो गूगल कर लीजिए आपको खुद, उसको चीन ने बफर जोन डिक्लेयर कर दिया, जो वो स्मारक था, और उसको पीछे ढकेला है। अब हम लोग कह रहे हैं नहीं नहीं हमने उसको रीलोकेट किया है, वो छोटा स्मारक था, लेकिन वो चीन ने हमें ढकेल दिया। तो सबसे बड़ी चुनौती यह है कि चीन जो है वो ना केवल हमें थ्रेट कर रहा है, वो हमारी सीमा के अंदर घुस रहा है, और हम स्टैंड लिए हुए हैं कि ना कोई घुसा है ना कोई घुसा था। चीन चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हो, चाहे वो लद्दाख हो, हर जगह चीन घुसता जा रहा है। पेंगोंग लेक जिस जो आज से 2-4 साल पहले गया होगा, पेंगोंग लेक में कोई पुल नहीं था, पुल है। हमारी सीमा को अब बफर जोन कर दिए गए हैं। तो ये एक चुनौती है। अवसर क्या है चीन के साथ? अवसर मुझे लगता है कि चीन के आज, चीन आप पे बहुत डिपेंडेंट है व्यापार की दृष्टि से।
बड़ा व्यापार करता है आपसे। तो अगर ये आपको अवसर प्रदान करता है चीन के साथ थोड़ा निगोशिएट करने का, ठीक से बातचीत करने का, क्योंकि चीन भी आज ये चाहता है कि अगर उसको यूएस के सामने वो अपने को महाशक्ति बनाना चाहता है तो उसको भारत की ज़रूरत है, क्योंकि वो रूस को अपने साथ मिला रहा है, उसको भारत की ज़रूरत है। अब अगर आप कूटनीति दृष्टि से डिप्लोमेटिकली इस अवसर को अपने लिए यूज़ कर सकें तो वो आपकी की सफलता होगी आपके डिप्लोमेसी की। तो एक तो ये है। दूसरा, पाकिस्तान में कुछ रियल पॉलिटिक होनी चाहिए। पाकिस्तान में हरदम वो रिटोरिक करके कि अब हम पीओके को लाएँगे, अब हम पीओके में कब्जा कर लेंगे, हम दौड़ के पीओके कर लेंगे, ये सब रिटोरिक है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पाक सबसे बड़ी चुनौती है इस देश के लिए। अवसर यह है कि पाक, पाकिस्तान और भारत की बहुत से कॉमन कल्चर हैं और अगर कोई दूरदृष्टि से देखे, कई लोग, कई प्राइम मिनिस्टर्स ने इसको देख के कुछ हल निकालने की कोशिश की थी, हल नहीं निकल पाए। लेकिन अगर कोई हल निकल जाए तो हमारे बहुत से संसाधन, हमारे बहुत सी मैन पावर का जिस तरह से हम वहाँ लगाए हुए हैं उसको यूज़ कर रहा है, उसकी बहुत बड़ी बचत हो सकती है। तो एक तो पा, पाक की ये बात है। दूसरी बात कर लें नेपाल। मैं अगल बगल के देशों की बात कर रहा हूँ। अब नेपाल से आपके जो संबंध थे उस तरह के तो नहीं रह गए हैं जितनी Nepal was part and parcel एक तरह से। हम लोग को तो लगता था भाई बिना पा, वीसा पासपोर्ट के आप नेपाल चले जाते थे, साइकिल से चले जाते थे। तो आज नेपाल के ऊपर चीन का प्रभाव पड़ता बढ़ता जा रहा है और उसमें जो मुझे मुझे एक जगह लगता है कि वो आप अब वो कैसे करेंगे मुझे नहीं मालूम, उसके बहुत से रास्ते हो सकते हैं, मैं अभी समय नहीं है। अग्निवीर योजना, देखिए नेपाल से हमारा जो बाकी रिश्तों के अलावा जो सबसे बड़ा रिश्ता एक ये था कि नेपाल में रहने वाले जो गुरखास थे वो हमारे आर्मी के, हमारी सैन्य शक्ति की रीढ़ की हड्डी थे, हैं one of the best fighting regiments of the country. Gurkhas आते हैं नेपाल से, गोरखाली बोलते हैं, भारत के गुरखास भी हैं, वहाँ के गुरखास भी हैं। अब आपने अग्निवीर योजना जब शुरू की, चार साल का एक कुछ है वो, तो आपके यहाँ तो कोई आपके डर से बोलेगा नहीं, लेकिन नेपाल को समझ में आ गया कि ये ढाई तीन चार साल बाद ये लोग हाफ ट्रेंड हाफ वो जब वापस पहुँच जाएँगे तो ये सरदर्दी होंगे नेपाल के लिए। तो नेपाल ने अब जो यहाँ पे भर्ती की होती थी, सेना की भर्ती, उस पर अब उसने पार्टिसिपेट करना बंद कर दिया है। तो अब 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 नेपाल से कोई भर्ती नहीं हो रही है, गुरखास नहीं आ रहे हैं। और सबसे जो मुझे मुझे लगता है कि सबसे जो मेरे लिए चिंता वाली बात है वो ये है कि ये गुरखास अब डाइवर्ट हो रहे हैं, वो चीनी आर्मी में जा रहे हैं, चाइनीज आर्मी में। तो ये एक चुनौती और अवसर दोनों थे।
अवसर अभी भी हैं नेपाल को, आप बहुत से अवसर हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जहां आप नेपाल के साथ ठीक कर सकते हैं। एक थोड़ा और अंतर्राष्ट्रीय दृष्टि से एक चीज़ कर लें, आपको थोड़ी अपनी पोजीशन क्लियर करनी होगी। आप यूएसए, कनाडा, यूके जो बड़े बड़े दुनिया के देश हैं उनके सामने आप घर में कहते हैं हमने जी ट्वेंटी किया, जी ट्वेंटी किया, लेकिन यूएसए, कनाडा और यूके के आपके रिश्ते कहने को कुछ भी हो, लेकिन वो लोग तो छब्बीस जनवरी को आपकी परेड में भी नहीं आते हैं, मतलब इस बार नहीं आए बाइडन। ये सब लोग अपना अपना स्वार्थ है और उसको शायद हम लोग ठीक से रीड नहीं कर पाते हैं। और हाल के दिनों में जो भी हुआ कनाडा में और यूएसए में कुछ सिख आतंकवादियों को लेकर के, उसको बेटर हैंडल किया जा सकता था। एक और बात करना ये ज़रूरी है कि जो इस्लामिक देश है जैसे कतर है, अब कतर में क्या हुआ, कतर ने आठ भारत के पूर्व नौसेना अधिकारियों को मृत्युदंड दे दिया है। अब उसमें कोई कह रहा है शायद मृत्युदंड को अपील में उन्होंने आजीवन जन्म कारावास में बदला है, लेकिन मृत्युदंड दे दिया था। और दिया क्यों था? क्योंकि वो चीन और पाकिस्तान इसके अगेंस्ट आ गए थे। उन्होंने यूएसए और भारत के साथ ये जो वहाँ गिरोहबंदी होके कतर में जो इजराइल के लिए काम करना की कोशिश हम लोग कर रहे थे, मतलब ये कंपनी कर रही थी, उसकी पोल पट्टी खोली और इसलिए ये गिरफ्तार हुए। एक तो इजराइल और पैलेस्टीन में, ठीक है, इजराइल से आप रिश्ते रखिए, आपको बहुत लगता है कि इजराइल से रिश्ते रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन पैलेस्टीन को दूर मत करिए, not at the cost of Palestine. दोनों से हमारे रिश्ते हो सकते हैं, रिश्ते थे इतने सालों से, दोनों से थे। भाई इजराइल से तो हमने नरसिम्हा राव के ज़माने में हमारे डिप्लोमेटिक वो स्टार्ट हुए, उसके बाद रिश्ते कायम थे। लेकिन अब आप अपने को एक पोजीशन पे करते हैं, ऑफिशियली आप कुछ कहते हैं, फिर आप उसको कंट्राडिक्ट करते हैं, वो थोड़ी क्लैरिटी की ज़रूरत है। एक चीज़ कहना ज़रूरी है देश के लिए, जो देश के सामने सबसे बड़ी चुनौती है वो आर, वो जो आर्थिक पक्ष, उसमें वो असमानता, वेल्थ की जो, जो, जो वेल्थ है वो बहुत असमान रूप से लोगों में विभाजित हो रहा है। ये ऑक्सफैम के डेटा है, एक परसेंट लोगों के पास चालीस परसेंट वेल्थ है, जो टॉप एक परसेंट है उनके पास देश की कुल वेल्थ का चालीस परसेंट है, और जो बॉटम फिफ्टी परसेंट है, पचास परसेंट लोगों के पास तीन परसेंट वेल्थ है। मतलब फिर से समझिए, एक परसेंट लोगों के पास चालीस परसेंट वेल्थ, पचास परसेंट लोगों के पास तीन परसेंट वेल्थ। इतना असमानता है कि ये सब आपके यहाँ सब दुनिया के बिलियनर बढ़ रहे हैं, आपके यहाँ का कोई व्यक्ति दुनिया का दूसरे तीसरे नंबर का सबसे अमीर आदमी बन रहा है, और उस पीरियड में बन रहा है जब 80 करोड़ जनता को आज़ादी के 75-80 साल बाद भी आपको फ्री अनाज देना पड़ रहा है, और आप पोस्टर पे लगा रहे हैं कि अब भूखा कोई नहीं सोएगा, अब भूखा कोई नहीं भी नहीं सोएगा। ये Is a matter of honour. मतलब ये आपको लगता है कि ये बहुत बड़ी बात है मेरे ख्याल में। दूसरा मुझे एक चीज़ ये लगती है कि एक अवसर है आपके पास, आप ये जो मेक इन इंडिया, ये जो वर्ड्स को चेंज करके जो आप वैल्यू एडिशन करके दिखाते हैं कि हमने यहाँ पे किया, वो सबसे देश को साफ साफ बात करिए। मेड इन इंडिया जो था, पुराना जो मेड इन इंडिया था, सबकी समझ में आता था कि देश में मैन्युफैक्चर्ड, देश में बनी हुई चीज़ को मेड इन इंडिया कहते थे। आपने मेक इन इंडिया कर दिया, अब उसका 80-90% तो विदेश में बनता है, यहाँ के असेंबल होता है, उसको आप मेक इन इंडिया कर दिए हैं, तो उस पर करिए। दूसरा मुझे ऐसा लगता है आपको थोड़ा ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरर्स के बीच में ये जो बिचौलिए हैं, ट्रेडर और उद्योगपति के बीच का डिफरेंस करना पड़ेगा आपको। टाटा बिरला उद्योगपति थे, वो ट्रेडर कभी नहीं थे। देश के इस समय जो टॉप जो दो लोग हैं वो उद्योगपति तो बाद में बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो ट्रेडर हैं। इसका माल लेके उसको, उसका माल लेके इसको, अपना बीच में कमीशन। तो ये थोड़ा आपको ध्यान देने की जरूरत है देश को आज। अब आ जाए BJP की चुनौतियां और BJP के अवसर पे। पहली तो चुनौती BJP की है, जो BJP को लगता होगा, BJP को कभी कभी आपको नहीं लगता होगा, BJP के लोग लगता है ये इवेंट मैनेजमेंट कब तक चलेगा भाई, कब तक इवेंट मैनेजमेंट के सहारे सिर्फ इवेंट मैनेजमेंट, इवेंट मैनेजमेंट। दूसरा ये ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, इस तरह के, के सहारे कब तक आप इलेक्शन में जाते रहेंगे। एक बड़ी चुनौती BJP में है जो अब BJP में कोई एड्रेस नहीं कर रहा है, लेकिन शायद अंदर अंदर तो अब चर्चा भी वहां करना तो मुश्किल होगा BJP में। जब BJP के बाहर वाले नहीं चर्चा कर सकते तो BJP में कौन चर्चा करेगा कि वहां मोदी के अलावा दूसरा नेतृत्व कौन है, क्योंकि जो नेतृत्व थे भी उनको धीरे धीरे खत्म किया जा रहा है। चाहे मैं अडवाणी अडवाणी जी तो पुराने उसके हो गए, लेकिन शिवराज सिंह चौहान हुए या रमन सिंह जी हुए या वसुंधरा राजे हुए या कोई भी फॉर दैट मैटर, सबको आप किनारे लगा रहे हैं। तो मोदी जी के बाद कौन सा नेतृत्व है वो वो बहुत तैयार होती दिखाई तो नहीं दे रही है। एक बड़ी चुनौती और BJP के सामने ये है कि वो धीरे धीरे केवल हिंदी हार्टलैंड की पार्टी बन के रह गई है। साउथ से उसका कोई मतलब नहीं, जम्मू कश्मीर से कोई मतलब नहीं। मतलब मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो उसके सामने ही चुनौती है। उसको अगर ऑल इंडिया पार्टी बनना है तो उसको शायद फिर से जो उसकी मूल विचारधारा है उस पर विचार करना होगा। अवसर BJP के सामने एक तो सबसे बड़ा यह है कि जो मैंडेट मिला है BJP को 2014 में मिला, 2019 में मिला, और मोदी है तो मुमकिन है, ये भी बड़ी बात है। लोगों का एक एक काफी बड़ी संख्या के लोगों का ये विश्वास है मोदी जी के ऊपर कि मोदी जी अगर है तो वो कर सकते हैं। मोदी जी के ऊपर कोई गठबंधन का प्रेशर नहीं है कि गठबंधन सरकार चलानी है, तो क्यों नहीं। ये अवसर बड़ा अवसर है देश की मूलभूत चीजों को। अब वो महिला आरक्षण करके आपने महिला वंदन नंदन नाम कर दिया, जिसका पता ही नहीं कि अगले पांच साल बाद लागू होगा कि दस साल बाद होगा कि पंद्रह साल बाद होगा।
ग्राउंड पर नहीं कर रहे हैं। आप अवसर इसलिए है कि आप नोटबंदी और इस तरह की आप हॉरिबल मिस्टेक करते हैं देश के, कोई आपसे नहीं पूछ रहा है। तो मुझे ये लगता है कि आपको अवसर मिला हुआ है अगर आप उसको ठीक ढंग से ठीक जगह फोकस करें। जैसे अब एक बात कर लें, हम लोग आज से तीस चालीस साल पहले देश की स्थिति ये थी, जो हम लोग विश्व गुरु की आज बहुत बात बार बार करते हैं, हम लोग दुनिया के नॉन अलाइन मूवमेंट को लीड करते थे और हम लोग अमेरिका और उस समय रशिया भी था, मतलब यूएसएसआर था, इनके सामने हम लोग एक तीसरी ताकत, ताकत के रूप में हम लोग एक गुट निरपेक्ष देश, देशों के, को नेतृत्व प्रदान करते थे। आज आप कभी इनके साथ अलाइन, कभी उनके साथ अलाइन, तो मुझे लगता है कि वो एक आपको अपनी अवसर है आपके पास। दुनिया में बहुत से लोग अब इस समय अमेरिका से परेशान हैं, चीन के साथ जाना नहीं चाहते हैं, लेकिन आपकी तरफ वो नेतृत्व के लिए देख रहे हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपनी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़, अपने सब, मतलब आपको कुछ दिखाना होगा कि हमारे यहाँ भेदभाव, ये जो एक अल्पसंख्यक के साथ बर्ताव वर्ताव नहीं, मतलब उस पर आपको कुछ काम करना होगा। और आपके पास सबसे बड़ा अवसर ये है कि विपक्ष पूरा बिखरा हुआ है, उनके आपस में बहुत झगड़े हैं, तो एक बड़ा अवसर है आपके पास। अब अंतिम बात कर लें, इंडिया गठबंधन के पास क्या चुनौती और क्या अवसर। चुनौती की तो लिस्ट अगर करें तो मैं, मैं अगर दस बताऊंगा तो कम से कम बीस आप भी बता सकते हैं। इंडिया गठबंधन के साथ सामने तो चुनौती ही चुनौती है। कौन पार्टी किसके साथ होगी उसकी चुनौती, कौन लीडर होगा उसकी चुनौती, कौन संयोजक होगा उसकी चुनौती, कौन प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट होगा उसकी चुनौती, सीट शेयरिंग की चुनौती, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की चुनौती। आप कई लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं सीएमपी तो अभी तक नहीं हुआ। सीएमपी में जितने मैंने सीएमपी देखे वो कुछ चीज़ों के बनते थे कि इसको नहीं छुआ जाएगा। एनडीए का सीएमपी ये था कि तीन सौ सत्तर पे आप कुछ नहीं करेंगे, इस पे कुछ नहीं करेंगे, जो इस तरह के मुद्दे थे उस पर नहीं करेंगे। तो सीएम, अब कुछ लोग सीएमपी है। और एक चीज़ मुझे इंडिया गठबंधन में लगती है कि थोड़ी राहुल गांधी कहते हैं कि भाई नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान, लेकिन विचारधारा की क्लैरिटी होनी चाहिए। विचारधारा की बात होती है, सब कुछ होता है आरएसएस की विचारधारा में, लेकिन आप ऑफर क्या कर रहे हैं, what is there on the platter, उस पर थोड़ी और क्लैरिटी की ज़रूरत है। ऐसा ये चुनौती है इंडिया गठबंधन से। अवसर, जैसे चुनौतियां असीमित हैं वैसे अवसर भी असीमित हैं। अवसर तो इंडिया गठबंधन के पास इतने हैं कि आप अगर उसको लिखना शुरू करें तो अवसर ही अवसर है। सबसे बड़ा अवसर यह है कि लोग बेरोजगारी है इस देश में, लोगों को समझ में आ गया है कि BJP बेरोजगारी में नहीं इंटरेस्टेड है, BJP मंदिर और हिंदू मुस्लिम, इंडिया पाकिस्तान इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड है। तो अगर बेरोजगारी वाले फ्रंट पे आप कुछ ठीक प्रोग्राम ठीक वो करके बात करते हैं तो ज़रूर उस पर फ़र्क पड़ेगा। दूसरा यह है कि अब लोग थोड़ा BJP और मोदी जी सरकार से दुखी होते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। लोगों को लग रहा है कि भाई आप राजस्थान में हैं तो आपको साढ़े चार सौ का सिलेंडर मिलेगा, यूपी में तो एक हज़ार ग्यारह सौ रुपये का मिलेगा। दोनों जगह BJP की सरकार है।
तो ये क्यों? और इस तरह के एक नहीं तमाम चीज़ें हैं जिसमें अब लोग मोदी जी से थोड़ा दुखी या जो उनके प्रति उनकी जो आस्था या प्रेम था उस पर कमी आई है। और मुझे जो लगता है कि एक जो सबसे बड़ा अवसर है इस इंडिया गठबंधन के लिए, जो देश का फेडरल स्ट्रक्चर है ना, वो हरदम कलेक्टिव लीडरशिप की बात करता है, सामूहिक नेतृत्व की बात है। तो शायद इंडिया गठबंधन वो उस फेडरल स्ट्रक्चर में सामूहिक कलेक्टिव लीडरशिप का बिल्कुल आइडियल प्लेटफॉर्म हो सकता है। आइडियल इसलिए कि सब अपनी अपनी स्टेट के अपने अपने लीडर, लेकिन जब नेशनल उसकी आती है तो भाई हमें कॉमन प्रोग्राम के साथ यहाँ पे हैं। तो इन गठबंधन मतलब इंडिया गठबंधन के पास अवसर खूब हैं, अगर ठीक से अब वही है, अगर सीट शेयरिंग ये सब कर लेते हैं तो बहुत अच्छे अवसर हैं, नहीं करते हैं तो बिखरे रहिए। आपका मतलब मुझे नहीं लगता है कि फिर आपका बहुत चांसेस है। तो कुल मिला के 2024 हमारे देश को समृद्ध बनाए, हमारे देश को खुशहाल बनाए। इन्हीं बातों के साथ आज का थर्ड आई इसी पे कर रहे हैं। कल से हम लोग फिर प्रश्न पूछना शुरू कर देंगे, जो हमारा मूल काम है। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.